Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ दो ऐसे टोनर्स के बारे में जो purplle डॉट कॉम पे छाए हुए हैं और लोगों को बहुत पसंद आते हैं। कुछ लोग इसको पसंद करते हैं, कुछ लोग इसको पसंद करते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं मैं किसको पसंद करती हूँ और क्यों पसंद करती हूँ, क्या राज है दोनों के बीच में, तो उसको देखने के लिए आपको इस वीडियो में बने रहना पड़ेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर देना, बट मुझे बताना जरूर कि आप वीडियो देख रहे हो। ओके, तो let's start it, let's do the comparison video. So शुरू करते हैं इन दोनों के बीच में बैटल। तो मेरे पास राइट हैंड साइड में है आपका लेफ्ट cucumber toner और मेरे लेफ्ट हैंड में है that is alps goodness आपका राइट cucumber toner. तो दोनों की जो पैकेजिंग है ये है डार्क बॉटल में, ये है ट्रांसपेरेंट बॉटल में, दोनों स्प्रे फॉर्म में आते हैं। ओके, अब मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो you can see the pricing है, ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज का है, ये वन सेवेंटी फाइव रुपीज का है। इसका प्राइस ज्यादा है बट इसकी क्वांटिटी भी ज्यादा है। ये वन ट्वेंटी एम एल है whereas the Alps Goodness one is of hundred M L. ठीक है, दोनों ही पैराबेन, अल्कोहल, सल्फेट फ्री हैं। You can see here the ingredients of both of them, you can see here. Okay, this one here you can not see. पहले मैं alps goodness की बात करती हूँ, इसमें कोई भी पैराबेन नहीं है। ओके, और अगर मैं गुड वाइब्स की बात करती हूँ तो गुड वाइब्स में भी कोई भी पैराबेन्स नहीं है। ऑल्दो इसमें सिर्फ की इंग्रेडिएंट शो हुए हैं, सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं शो हुए हैं, बट स्टिल इसमें पैराबेन्स नहीं है, ना ही सल्फेट है, ये सब कुछ मेंशन है यहाँ पे। ना अल्कोहल, ना पैराबेन, ना सल्फेट, क्रुएल्टी फ्री है दोनों के दोनों। तो that's I liked about both of them. दोनों में ऐसा कुछ भी नहीं है केमिकल, I mean parabens वगैरह। वैसे केमिकल तो है ऑब्वियसली, तुम प्रिजर्व कैसे करोगे। ठीक है, कुकुम्बर जो है वो आपके फेस को कूल डाउन करने, स्पेशली समर्स के लिए तो कुकुम्बर टोनर्स बेस्ट होते हैं। ठीक है, अब मैं बात करती हूँ इसकी स्प्रे की क्वालिटी के बारे में। देखिए, मैंने दोनों को स्प्रे करा है, but I would like to show you कि इसका स्प्रे जो है ना वो ज्यादा फाइन है। I will show you here. मैं आपको अपना हैंड रख के दिखाती हूँ और जब ये स्प्रे होगा तो ये इवनली स्प्रे होगा। ये देखिए, alps goodness का जो toner है वो बहुत ही इवनली स्प्रे हो रहा है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे करा यहाँ पे नहीं, पूरा प्रॉपरली स्प्रे हो रही है ये बॉटल में। जो मिस्ट है बहुत फाइन है, ऐसा नहीं है आपके आईज को लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑल्दो I would say कि अब मैं बात करती हूँ आईज में इचिंग के बारे में, तो गुड वाइब्स का थोड़ा सा सेंसिटिव स्किन के लिए बना हुआ है, alps goodness का आईज में लगता है। तो प्लीज अगर आप इस alps goodness का toner यूज कर रहे हैं तो उसको आईज से बचा के रखिएगा। और गुड वाइब्स का जो toner है वो काफी माइल्ड toner है, तो ये सेंसिटिव स्किन वाले भी यूज कर सकते हैं। Although I would still suggest कि आप अपना पैच टेस्ट कर लीजिए, बट ये फाइन है, बहुत अच्छा toner है ये अगर आप सेंसिटिव स्किन के लिए ढूंढ रहे हो। ये सेंसिटिव स्किन के लिए मैं नहीं सजेस्ट करूंगी, normal to dry combination oily skin के लिए मैं डेफिनेटली सजेस्ट कर लूंगी आप लोगों को, ठीक है। अब मैं बात करने वाली हूँ इंग्रेडिएंट सेम है, मुंबई के दोनों बने हुए हैं। अब बात करूंगी, आप कहोगे इतनी राम कहानी बता दी, अब ये भी बता दो कौन सा अच्छा है। अरे रुको, थोड़ा सब्र करो, पहले मैं आपको बताऊंगी इन दोनों के कलर्स के बारे में। तो बात करते हैं इनके कलर के बारे में। सो, ये है गुड वाइब्स का जो कि ग्रीन इन कलर है, और ये है आपका alps goodness का। गुड वाइब्स में हल्का सा झाग है, आप देख सकते हो, जबकि इसमें कोई भी ऐसा झाग फॉर्म नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये नहीं ये खराब है, बस इसमें झाग है। That's what I wanted to show to you. Colour में दोनों का कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ऑल्दो फ्रेग्रेंस गुड वाइब्स वाले की कम है। alps goodness वाला अगर आपकी नोज सेंसिटिव है तो आपको इसकी स्मेल नहीं पसंद आएगी, मतलब थोड़ी सी हार्श है। अगर आपको कुकुम्बर की फ्रेग्रेंस पसंद है तो ठीक है, बट ये थोड़ा सा आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस लगती है, वेयरएज कुकुम्बर वाली जो गुड वाइब्स वाले है उसकी फ्रेग्रेंस काफी नेचुरल लगती है। ओके, और दोनों ही 50% डिस्काउंट पर मिल जाते हैं। अब मैं इन दोनों को हटा देती हूँ, आप इनकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, दोनों की लिक्विड कंसिस्टेंसी है। मुझे एक बार को ये लगा कि दोनों को एक ही बॉटल में डाल दिया और जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वो एक ही जगह हो रही है प्रॉपरली, और बस बॉटल अलग-अलग कर दी। एक बार को तो मुझे यही लगता है, क्योंकि मुझे कुछ खास डिफरेंस दोनों में फर्क नजर नहीं आता है। इसकी बस फ्रेग्रेंस थोड़ी सी ज़्यादा है और इसकी थोड़ी माइल्ड है, और ये थोड़ा सा सेंसिटिव स्किन को काइंड ऑफ ये इतना इची नहीं करता, आईज में इतना लगता नहीं है, ये हल्का सा आईज में लग जाता है। कुकुम्बर टोनर्स वैसे भी आईज में थोड़ा सा लगते हैं बिकॉज उनमें एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टीज होती हैं, इसीलिए, ठीक है। तो बस इतना ही फर्क मुझे लगा दोनों में, अदरवाइज दोनों अपनी अपनी जगह अच्छे हैं। अगर मेरे को फिर भी स्किन टेक्सचर के अकॉर्डिंग सजेस्ट करना हो तो I would still suggest you the good vibes one. I am not saying कि इसने बहुत ज़्यादा मेरे पोर्स को बहुत एनहेंस करा है या इसने मुझे बहुत ज़्यादा पोर्स श्रिंक करे, ऐसा कुछ भी नहीं करा है। ये एक अच्छा toner है। आप जब भी फेस वॉश करते हो उसके बाद toner को लगाना चाहिए ताकि जो पीएच बैलेंस जो फेस वॉश की वजह से थोड़ा डगमगाया है वो मेंटेन हो जाए। तो उसके लिए मैं आपको गुड वाइब्स सजेस्ट करूंगी। स्टिल अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप alps goodness की तरफ जा सकते हो। मुझे इन दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं लगा, मैं आपके सामने सब कुछ शो कर चुकी हूँ, ठीक है। आपको ये लेना ये लीजिए, ये लेना ये लीजिए, दोनों अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। स्टिल एक एक पॉइंट एक्स्ट्रा मिलता है गुड वाइब्स को मेरी तरफ से, बिकॉज इसका फॉर्मूला थोड़ा सा ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। ओके, दोनों ही मॉइस्चराइजिंग है, ड्राई आउट नहीं करते हैं स्किन को, ऐसा कुछ भी नहीं होता। बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज रखते हैं स्किन को, फ्रेश फील होता है, बहुत अच्छा फील होता है दोनों को यूज़ करके। तो दोनों ही अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। दोनों purplle डॉट कॉम पे मिलते हैं, दोनों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्राइस पे ही खरीदिएगा। Okay, that's it for today. Okay, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और मेरे चैनल पे कमेंट कर दो ना कि कुछ बताओ तो सही, क्या पसंद आ रहा है, क्या नहीं, क्या चाहिए, क्या नहीं चाहिए। That's it guys. Okay, thank you and have a nice day. नमस्ते।